नमस्कार दोस्तों, कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो के सिख नेता हरदीप सिंह निज्जर की हत्या के पीछे भारत सरकार का हाथ बताने के बाद दोनों देशों के संबंधों में तनाव हद से ज्यादा बढ़ गया है। दरअसल कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने सोमवार को संसद में कहा कि कनाडाई नागरिक हरदीप सिंह निज्जर की हत्या में भारत के एजेंट्स का हाथ हो सकता है। भारत पर आरोप लगाने के बाद कनाडा ने ओटावा में मौजूद भारत के एक टॉप डिप्लोमैट को देश छोड़कर जाने का आदेश दे दिया। भारतीय विदेश मंत्रालय ने एक बयान जारी कर कहा कि कनाडाई प्रधानमंत्री के संसद में किए गए दावों को हम सिरे से नकारते हैं। कनाडा में होने वाली हिंसा के लिए भारत पर आरोप लगाना बेतुका और राजनीति से प्रेरित नजर आ रहा है। भारत ने जवाबी कार्रवाई करते हुए कनाडा के एक टॉप डिप्लोमेट को पांच दिनों के भीतर देश छोड़कर जाने का आदेश दे दिया। भारत कनाडा के बढ़ते तनाव के बीच अमेरिका का भी बयान सामने आया है। अमेरिका ने कहा कि वो कनाडा के आरोपों को लेकर चिंतित है। अमेरिकी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की प्रवक्ता एड्रीन वॉटसन ने कहा कि प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो के जरिए लगाए गए आरोपों को लेकर अमेरिका बेहद चिंतित है। अभी ये जरूरी है कि कनाडा की जांच पूरी हो और आरोपियों को पकड़ा जाए। आपको बता दें, इसी साल 18 जून को निज्जर की कनाडा के ब्रिटिश कोलंबिया में एक गुरुद्वारे के बाहर गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। भारत सरकार निज्जर को आतंकवादी और अलगाववादी संगठनों का मुखिया बताती रही है। निज्जर के समर्थक इन आरोपों को खारिज करते हैं। भारत और कनाडा के बीच ये पहली बार नहीं है जब संबंधों में तल्खी देखने को मिल रही हो। आपको बता दें, जस्टिन ट्रूडो और pmmodi के बीच दूरियां आने का ये पहला मामला नहीं है। कहा जाता है कि दोनों राष्ट्र प्रमुखों के बीच कभी संबंध बेहतर नहीं रहे। मोदी मई 2014 में पहली बार भारत के प्रधानमंत्री बने और जस्टिन ट्रूडो अक्टूबर 2015 में पहली बार कनाडा के प्रधानमंत्री बने। 2019 में भी narendra modi दूसरे कार्यकाल के लिए चुनकर आए और ट्रूडो को भी अक्टूबर 2019 में दूसरे कार्यकाल के लिए चुना गया। ट्रूडो की लिबरल पार्टी ऑफ कनाडा खुद को उदारवादी लोकतांत्रिक बताती है और pmmodi की बीजेपी की पहचान हिंदुत्व और दक्षिणपंथी राष्ट्रवादी के रूप में है। प्रधानमंत्री बनने के बाद मोदी ने अप्रैल 2015 में कनाडा का दो दिवसीय दौरा किया था। उस वक्त कनाडा के प्रधानमंत्री कंजर्वेटिव पार्टी के स्टीफन हार्पर थे। 2010 में भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी ट्वेंटी समिट में शामिल होने कनाडा गए थे, लेकिन समिट से इतर किसी भारतीय प्रधानमंत्री का कनाडा जाना बयालीस साल बाद तब हो पाया जब pmmodi कनाडा के दौरे पर 2015 में गए। जस्टिन ट्रूडो जब से पीएम बने हैं तब से narendra modi कनाडा नहीं गए हैं। बताते चलें कि दोनों देशों के बीच विवाद को देखते हुए फिलहाल कनाडा ने भारत आने वाले अपने नागरिकों के लिए एक एडवाइजरी भी जारी की है।
इसमें कहा गया है कि सुरक्षा हालातों की वजह से केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर की यात्रा से बचें। वहां आतंकवाद, उग्रवाद, नागरिक अशांति और अपहरण का खतरा है। बहरहाल अब देखना होगा कि दोनों देशों के बीच का ये विवाद आगे क्या मोड़ लेता है।